इसान के पास वो बेहद मिलता है जिसके लिए अक्सर लोग तरस जाते हैं उमीद उमीद मिलना बहुत आसान है मगर उमीद रखना शायद सबसे मुश्किल मेरा दिल जब पहली दफा टूटा था मुझे आज भी याद है मुझे ऐसा लगा था कि मानो मैंने अपना सब कुछ खो दिया हो कि मानो वो एक इनसान वो ख्वाब वो वक्त या वो एक लम्हा जो बेहद खूपसूरत था बेहद प्यारा था जो मुझे कभी ना वापस आने के लिए छोड़ गया वही मेरा आखरी था और मैं फकत यही सोचकर बिखरी कि वही मेरा आखरी था थोड़ा वक्त जरूर लगा मगर उमीद मिली मुझे सारी रात एक खिड़की के पास बैठकर अश्कों में लिप्टी शिकायतों का धेर लगा दिया और सुबह होने पर आफ्ताब की पहली जलक पर बस एक खयाल आया कि अगर ये कमबक्त हर शाम ढलने के बावजूद भी उतने ही उचाले उतने ही जुनून के साथ वापस लोट कर आ सकता है तो मैं क्यों नहीं तो मैं क्यों नहीं जब तक मैं चाहती हूँ कि मैं जिन्दगी तक रहूंगी मैं रहूंगी क्योंकि एक बात तो तैय है कि मौत किसी की नहीं आते मौत को हम बुलाते जिसे जहना था वो तो जा चुका हाँ माना कि अब उसके और मेरे दर्मिया कुछ फासले तै हो गए मगर जिन्दगी से तो अभी भी उतनी ही नस्ती के अबरकरार है थोड़ा वक्त जरूर लगा मगर समझ में आया मुझे कि पहले तो बस एक दिल धड़कता था मगर अब इस तोटे हुए दिल का एक एक टुकडा धड़कता है तो तुम्हें अगर हो भी तो अफसोस मत करना कि मैं बेकस रह गई या तुम बहु सीधा ही छोड़ गए मुझे क्योंकि यकीन मानो ये तुम्हारे दिल तोड़ने का ही नतीजा है कि मेरे तूटे हुए दिल की दरारे उम्मीदों से भरी है मैं ये दरारे अब जर के जैसी चमकती है और बेहद खूबसूरत लगता है दिल पहले से ज्यादा कई ज्यादा तो तुम्हारा दिल से शुक्रिया है कि तुम दिल तोड़ गए